अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है sohaib, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है सीलिंग के बारे में। ये आ, मेरे ऊपर आप देख सकते हैं सीलिंग हो रही है एक पाँच मरला घर में। इस पूरे घर के डिज़ाइन भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सीलिंग करवाते वक्त आप लोगों ने किन बातों का ख्याल रखना है ताकि सीलिंग करवाते वक्त और सीलिंग करवाने के बाद आप लोगों के जो क्रैक्स आ जाते हैं या जो भी सीलिंग के बारे में मसाइल हैं वो डिपेंड करता है आप लोगों के मटेरियल पे कि मटेरियल कौन सा इस्तेमाल हो रहा है। तो मेरे साथ भाईजान खड़े हैं सलीम भाई, इनसे पूछेंगे और मुकम्मल इंटरव्यू इनसे लेते हैं सीलिंग के बारे में कि ये कौन कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करते हैं और कौन सा मटेरियल इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आप लोगों का जो सीलिंग है वो मजबूत भी हो, उसके गिरने का कोई चांस ना हो, उसमें क्रैक्स आने का कोई भी ख़तरा ना हो। तो चलें स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
जी सलीम भाई, क्या हाल है?
ठीक ठाक से भाई, आप सुनाएं, ठीक ठाक हो?
जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा सलीम भाई, सबसे पहले आप हमें बताएं कि ये जो सीलिंग की हम प्लेट इस्तेमाल करते हैं इसका साइज़ क्या होना चाहिए, ये खुश्क होनी चाहिए, तार होनी चाहिए, इसके बारे में मुकम्मल बताइए।
ये पाँच सूत्र की टाइल होनी चाहिए, खुश्क होनी चाहिए और चार पांच चीज़ों का ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए।
जी जी।
नंबर एक, शीट सूखी होनी चाहिए।
ठीक है।
नंबर दो, हुक अच्छी होनी चाहिए।
ठीक है।
नंबर तीन, कापर की तार इक्कीस नंबर होनी चाहिए।
ठीक है।
नंबर चार, गिट्टी अच्छी होनी चाहिए।
जी जी।
और नंबर पाँच, मुंज जो मुठा सेंटर में आता है वो होना चाहिए।
जी जी। जी जी। जी जी।
जो नारियल है वो जोड़ों पे डाल देते हैं, गिल्ली शीट नहीं होनी चाहिए।
ठीक है। ठीक है। अगर शीट गीली होगी तो उसका क्या नुकसान होगा?
का डल चल के जो पेंट करेंगे वो डल के नज़र आएंगे।
अच्छा, और ये भी कहते हैं कि ये जब खुश्क हो जाती है तो क्रैक आने का भी ख़तरा होता है।
क्रैक आते हैं, ज़रूर आते हैं, ठीक है।
जी।
अगर कोई पूरा प्रॉपर के साथ काम किया है तो क्रैक नहीं आएंगे।
क्रैक आने का, सीलिंग में क्रैक आने का असल क्या वजह, क्या क्यों आते हैं?
या तो शीट गिल्ली होती है तो या फिर ऊपर मुठा नहीं लगा होता मुंज का, सपोर्ट ऊपर होती होती है।
ठीक है। अच्छा, सपोर्ट ऊपर सही नहीं होती।
इसमें एक और मसला होता है, कोई हुक नहीं लगाते, पेच लगा देते हैं, उसकी वजह से डल खा जाती है, क्रैक आने शुरू हो जाते हैं।
ठीक है। जी जी। ठीक है। उसके अलावा अगर ये हम जो कॉपर की वायर है, अगर इसकी जगह कई लोग लोहे की या कोई और इस्तेमाल करें, उसका क्या नुकसान होगा?
अगर सूखी शीट होए, कापर की तार पे होए, फिर इक्कीस नंबर तो खुश्क टाइल होनी चाहिए। अगर जो मुंज पे कराते हैं वो मुंज के साथ लगाते हैं, फिर कापर तार नहीं, स्टील की तार मुंज वाले इस्तेमाल करते हैं, कापर तार वाले स्टील की इस्तेमाल नहीं करते।
जी जी। अच्छा, ये का कई लोग ये कॉपर की इस्तेमाल करनी चाहिए, ये लोहे की, लोहे की नहीं इस्तेमाल कर सकते?
ये कापर नहीं, लोहे लोहे की नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए, नहीं वो कुछ माह बाद, कुछ अरसे बाद गिर जाएगी, गिर जाएगी, जंग लग जाता।
अगर लोहे की इस्तेमाल कर लेंगे तो क्या होगा? गिर जाएगी, जंग लग जाता है लोहे को।
हाँ जी।
सही हो गया। इसके अलावा ये शीट, इसकी एक शीट की प्राइस क्या चल रही है वैसे?
पैंतालीस पचास
पैंतालीस से पचास रुपये।
हाँ जी।
ठीक हो गया। इसके अलावा सीलिंग के बारे में अब डिज़ाइन और पर स्क्वायर फीट आज का रेट क्या चल रहा है वो भी ऑडियंस को बता दें, ताकि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दे रहा हूँ, आप इनसे रब्ता करके सीलिंग करवा सकते हैं। तो आप लोगों के रेट्स क्या हैं उसके बारे में बता दीजिए।
पहली बात सही बात ये बात है, जो सीलिंग ये डिज़ाइन बना हुआ है, ये साठ सौ पैंठ रुपये स्क्वायर फुट ठीक है, अगर कुछ स्पेनिश काम करना चाहिए वो डिज़ाइन के मुताबिक डिपेंड करेगा।
ठीक है।
सादा जो रेट है वो पैंठ रुपये, साठ रुपये, पैंठ रुपये आम टीम पे जो मार्केट में चल रहा है।
ठीक है। जी जी। जी तो जैसा कि आपने सुना, जैसे कि आम सिंपल डिज़ाइन, ये भी सिंपल नहीं होते, जो आम कैजुअल हमारी जो सीलिंग चलती है वही सीलिंग हुई हुई है। अगर आप थोड़ी एक्स्ट्रा डिज़ाइनिंग में जाएंगे, स्पेनिश स्टाइल में, दीवारों में, उसके अलावा सीलिंग में डिफरेंट गोले वगैरह और जो स्पेनिश स्टाइल का सीलिंग डिज़ाइन होता है उस पर जाएंगे तो वो डिज़ाइन के मुताबिक आप लोगों का रेट होगा। अगर आप लोगों को आम जो सीलिंग चल रही है घरों में, सिंपल डिज़ाइंस जो सादा डिज़ाइंस हैं, अगर वो सीलिंग करवाएंगे तो आप लोगों को पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से पड़ेगी। तो आप लोग भाईजान से रब्ता कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, आप कॉन्टैक्ट करके इनसे सीलिंग करवा सकते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त साफ़ सुथरी सीलिंग हुई हुई है। उसके अलावा ये पूरे पाँच मरले घर का मैं आप लोगों को ये अभी सिर्फ और bedroom, दो bedroom ceiling design हुए हैं, तीन bedroom, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। जब ये पूरे घर का सीलिंग हो जाएगी तो वो भी आ, आप लोगों के साथ मुकम्मल डिज़ाइन शेयर करेंगे। इसके अलावा आने वाली वीडियोज़ में मज़ीद डिज़ाइंस भी और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें सीलिंग के बारे में भी और कंस्ट्रक्शन के बारे में भी आप लोगों के साथ शेयर करते जाएंगे। अभी मैं आप लोगों को लेके चलता हूँ, ये एक bedroom का सीलिंग डिज़ाइन वो भी दिखाते हैं। दो बेडरूम्स में सीलिंग हो चुकी है तो उसका डिज़ाइन आपके साथ शेयर कर देते हैं। जी तो ये आप देख सकते हैं, एक ये सेंटर में स्टार बना हुआ है और रोप लाइट भी आएगी चारों तरफ। तो ये है एक डिज़ाइन। उसके अलावा मेरे इस साइड पे ये एक छोटा सा bedroom था, इसका सीलिंग डिज़ाइन भी आप देख रहे हैं। बाकी मज़ीद अभी टीवी लाउंज का जब सीलिंग हो जाएगी और सारी नीचे, ये अभी हम फर्स्ट फ्लोर पे खड़े हैं, जब नीचे ग्राउंड फ्लोर की सीलिंग वगैरह सारी चीज़ें हो जाएंगी तो वो आप लोगों के साथ एक तफसील वीडियो शेयर करेंगे सीलिंग डिज़ाइन के मुतालिक। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। आप लोगों को सीलिंग के बारे में काफ़ी ज़्यादा चीज़ों का पता चल गया होगा। मैं दोबारा शेयर कर दूँ, पाँच एम एम की आप लोगों ने ये बिल्कुल खुश्क शीट इस्तेमाल करनी है जो कि प्लास्टर ऑफ पेरिस की बनाई बनाई गई होती है। इसके अलावा आप लोगों ने कॉपर की वायर इस्तेमाल करनी है, गट्टी आप लोगों की अच्छी किस्म की इस्तेमाल होनी चाहिए। इसके अलावा ये जो हुक है ये भी आप लोगों की अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए ताकि जो इसको एक दफ़ा लगा दिया जाए तो इसके निकलने के कोई चांसेस ना हो। इसके अलावा आप लोगों ने ये मुंज वगैरह इस्तेमाल करनी है, जो ये चीज़ें हैं इसको ज़रा अच्छी क्वालिटी में आप लोगों ने इस्तेमाल करना है और प्रॉपर आप लोगों ने इसको लगाना है ताकि सीलिंग के गिरने का कोई ख़तरा ना हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।